दोधास साथ में आई इस तुन की कहानी एक ड्रग डील के उपर बेस्ट है जहांपर ड्रग्स खरीदने और बेशने आये सभी लोग मारे जाते हैं पर कहानी में ट्विस्स तब आता है जब एक तीसरा इंसान को यहां नोटों से भरे हुए 20 लाग डॉलर्स का ब्रीफ केस मिल जाता है कहानी की शुरुवात 1980 में अमेरिका के टेकसस से होती है जहां एंटेन नाम के किलर को उसके पास कैप्टिव बोल्ट और एक गैस सिलेंडर मिलने पर एक शेरिफ यानी की एक तरीके से पुलिस वाला उसको गिरफ़तार करके स्टेशन ले आता है कैप्टिव बोल्ट अगर आपको ना पता हो तो ये जानवरों को काटने से पहले उनको लगाया जाता है जिससे उन्हें कट्टे समय पेन ना हो एंटेन एक बहुत ही खतरनाक साइको किलर है और वो पुलिस स्टेशन में मौका देखकर इस पुलिस वाले को जान से मार देता है इसके बाद एंटेन अपनी हतकली खोल कर पुलिस की ही कार से यहां से भाग जाता है एंटिन पुलिस की गाली लेकर बहुत दूर तक नहीं जाना चाहता है और रास्ते में एक दूसरी गाली को रुकवा कर उसमें बैठी इंसान को बाहर निकलने को कहता है अब उस इंसान के बाहर आते ही एंटिन अपने साथ लाई सिलेंडर और कैप्टिव योनिट से उस इंसान को मार देता है और फिर उसकी गाली लेकर यहां से निकल जाता है रास्टे में एंटन एक gas station पर रुखता है और यहां station owner से बात करते करते वो उसकी भी जान लेना चाहता है एंटन coin toss करता है और station owner से पूछता है station owner को यह नहीं पता होता है कि यह किसली है पर फिर भी वो heads बोलता है और heads ही आया होता है तो एंटन उसको बिना मारे यहां से चला जाता है अब सीन शेफ्ट होता है एक डेजर्ट पर जहां हम लूलियन मॉस नाम के एक शक्स को देखते हैं जो आज यहां शिकार करने आया है पर मॉस को यहां थोड़ी दूरी पर कुछ गाड़ियां और उसके आज पास काफी लोग गिरे हुए दिखते है मॉस जब पास जाकर देखता है तो वहां यह सब के सब मरे हुए होते है और मॉस के चेक करने पर उसको एक गाड़ी में एक जिन्दा इंसान भी मिलता है पर वो काफी घायल होता है और मॉस से पानी मांग रहा होता है मॉस के पास देने के लिए पानी नहीं होता है और इस कार के डिक्की में मॉस को काफी सारे ड्रक्स के पैकेट डिखाई देते है मौस को थोड़ी दूरी पर एक पेड़ के नीचे नोटों से भरा हुए एक ब्रीफ केस मिल जाता है मौस अब इस ब्रीफ केस को उठा कर अपने घर ले आता है इस ब्रीफ केस में दो मिलियन डॉलर्स होते हैं जो इस ड्रग डील के लिए यहां पर लाए गए थे मौस अपने घर आकर अपनी वाइफ क्लारा को यह बताता है कि आज उसे दो मिलियन डॉलर्स मिले हैं पर जब वो पूछती है कि यह तुम्हें कहां से मिले तो मौस उसे इसका कोई भी जवाब नहीं देता है अब रात में मौस को उस आदमी के याद आने लगती है मौस यहां से भागने लगता है पर वो लोग मौस को भागते वे देख लेते हैं और उसका पीछा करते हैं मौस काफी दूर तक भागता है और वो लोग उस पर गोलिया चला रहे होते हैं जिसमें से एक गोली मौस के कंधे से चूकर निकल जाती है और मौस यहाँ नदी में कूद कर अपनी जान बचाता है मौस यहाँ से भाग कर अपने घर पहुंचता है और अब उसे एहसास हो गया था कि उसके लिए 2 मिलियन डॉलर्स को रखना खतरे से खाली नहीं होगा पर फिर भी वो इसे रखने का फैसला करता है वो अपनी वाइफ को समान पैक करने के लिए बोलता है और कहता है कि तुम कुछ दिनों के लिए अपनी मा के पास रहोगी और जब सब कुछ नॉर्माल हो जाएगा तब हम दुबारा साथ होंगे अब ये सब होने के बाद दो लोग एंटॉन को लेकर इसी जगा पर आते हैं जहां ये पूरा कांड हुआ है एंटॉन को अब वो दो मिलियन डॉलर्स जूढ़ने के लिए हायर किया गया है एंटॉन यहां मौस की गाली देखता है और इसके बाद एंटॉन के साथ आयों लोग उसे एक ट्रैकिंग डिवाइस दिखाते हुए कहते हैं कि जब भी वो ब्रीफ केस आसपास होगा तो ये डिवाइस बीप करने लगेगी एंटॉन एक संकी और अपने हिसाब से काम करने वाला किलर है और वो यहाँ दो मिलियन डॉलर्स की लालच में आकर अपने साथ हाय इन दोनों लोगों को जान से मार देता है एंटॉन इसकी बाद मॉस की कार से उसके घर का एडरिस निकाल कर वहाँ पहुँचता है पर मॉस और उसकी वाइफ यहाँ से पहले ही जा चुके होते है पर एंटॉन को यहाँ उनके घर का टेलीफोन बिल मिल जाता है जिसमें वो देखता है कि एक नमबर पर बार बार कॉल करे गई है और यह नमबर होता है क्लारा की मॉम और मॉस की मदर इन लॉका अब एंटॉन को मॉस तक पहुचने का रास्ता मिल गया है अब दूसी तरफ मॉस ही ब्रीफ केस लेकर एक होटल में स्टे करता है मॉस यहाँ इस ब्रीफ केस को रूम के एर डक्ट में काफी अंदर की तरफ धकेल लेता है और फिर कुछ शॉपिंग करने के लिए निकल जाता है मॉस अब जब शाम को होटल में दुबारा वापस आता है तो वो नोटिस करता है कि उसकी खिड़की पर लगा परदा अपनी जगा से खिसका हुआ है और मॉस समझ जाता है कि यहां कुछ लोग पहुँच चुके है मॉस अब यहां स्टे नहीं करता है और पास में ही बने एक दूसरी होटल में जाकर रोग जाता है पर मॉस अगले दिन पलट कर यहां दुबारा आता है और इस बार 38 नमबर का रूम लेता है एंटोन भी मॉस की तलाश में होता है और जैसे ही वो होटल के पास से गुदरता है उसके ट्रैकिंग डिवाइस बीप करने लग जाती है एंटोन डिवाइस को फॉलो करते हुए रूम नमबर 138 टेक पहुँच जाता है और यहां एक दूसरा रूम लेकर इस्टे करता है मॉस अपने रूम में कुछ पाइप्स को मिलाकर एक लंबा डंडा बनाता है जिससे वो ब्रीफ केस को घसीट सके और दूसरी तरफ एंटोन अपनी शॉटगन लेकर रूम नमबर 138 का लॉक तोड़ देता है एंटोन कभी भी दरवाजा नौक नहीं करता है बलकि अपनी शॉटगन से उस पर लगे लॉक को ही निकाल फैकता है अटॉन रूम के अंधर जाकर पहले से ब्रीफ केस की तलाश में आए 3 मेकसिकन गैंक्सटर्स को जान से मार देता है एंटॉन को ढूझने पर वो ब्रीफ केस नहीं मिलता है पर उसका भी दिमाग तेज होता है और वो air duct की जाली हटा कर चेक करता है और यहाँ उसे brief case के खिसकाई जाने के निशान मिल जाते है और दूसरी तरफ मॉस यह brief case अपने room में घसीट कर यहाँ से भागने लगता है मॉस यहाँ से भाग कर एक दूसरे hotel में stay करता है और वो सोच में पढ़ जाता है कि आखिर उसकी location लोगों को कैसे मालूम चल रही है और यह सोच कर वो उस brief case को खोल कर चेक करने लगता है और यहाँ उसको नोटों के बीच में एक tracking device दिखती है और अब मॉस के समझ में आता है कि यहाँ भी कोई ना कोई जरूर आने वाला है दूसरी तरफ स्टीफिन रूट कार्सन विल्स नाम के एक hitman को brief case हासल करने के लिए अपॉइंट करता है क्योंकि वो 2 million dollars उसे की होते हैं और उसने ही Anton को भी अपॉइंट किया था पर अब Anton आउट अफ कंट्रोल हो चुका है और स्टीफिन को अपने पैसे वापस चाहिए मॉस को अपने room के बाहर कुछ आठ से सुनाई देती है और तभी एकदम से उसके दरवाजे का lock आकर उसको लगता है याने कि Anton is here मॉस भी यहाँ पर rifle लेकर बैठा होता है और Anton पर firing करता है मॉस इसके बाद room की खिड़की से कूद कर यहाँ से भागने लगता है और Anton उस पर गोलियां चलाता है यहाँ भागते है टाइम एक गोली मॉस के पेट के साइड में लग जाती है और वो बुरी तरह घायल हो जाता है मॉस यहाँ से जाकर एक गाड़ी के पीछे छुप जाता है पर Anton उसके खून के निशान फॉलो करते हुए वहाँ तक आने लगता है और यहाँ यह दोनों एक दूसरे के उपर गोलियां चलाते है जिसमें एक गोली Anton की टांग में लग जाती है और वो भी यहाँ पर घायल हो जाता है और मॉस इसी का फाइदा उठा कर यहाँ से भाग जाता है मॉस यूएस मैक्सिको बॉर्डर पर मौच जाता है पर वो काफी जादा जखमी होता है और इसकी शर्ट पर बहुत ज़ादा खून होता है और ऐसी कंडिशन में वो ब्रीफ केस को बहुत दूर तक नहीं ले जा सकता है तो वो ब्रीफ केस को फेंस से नीचे जाड़ियों में फैक देता है और रास्ते में मिले लड़कों से जैकेट और बीर लेकर बीर पीते हुए बॉर्डर क्रोस करता है ताकि पुलिस वाले को उस पर शक्त ना हो मॉस मैक्सिको के अंदर पहुँच जाता है और उसकी कंडिशन देखकर लोग उसको हॉस्पिटल में एडमिट करा देते है दूसरी तरफ एंदर किसी हॉस्पिटल में नहीं जाता है बलकि एक ड्रग स्टोर से दवाईयां और इंजेक्शन्स चोरा कर खुदी दर्द सहते हुए वो गोली अपनी टांग में से बाहर निकालता है और अपने आपको इंजेक्शन्स लगाता है मौस्ट फॉस्पिटल में एडमिट होता है और यहां कारसन आकर उससे मुलाकात करता है कारसन मौस्ट से कहता है कि अगर वो अपनी जान के सलामती चाहता है तो वो पैसे उसे वापस कर दे क्योंकि एंटॉन पहले से ही उसके पीछे लगा हुआ है और ऐसे में वो बहुत देर तक नहीं बच सकता है मौस उससे कहता है कि उसने सारे पैसे खर्चा कर दियें और वो एंटॉन को अपने हिसाब से देख लेगा कारसन यहां मौस को वांड करता है कि एंटॉन तुम्हारी पत्नी तक भी पहुँच सकता है और यह बात मौस को खटक जाती है कारसन उसे अपने होटल के एड्रेस देता है और यहां ते चला जाता है दूसरी तरफ एक सीनियर पोलिस ओफिसर टॉम बेल इस केस को इंवेस्टिगेट करते हुए कलारा तक पहुँच जाता है और मौस का पता पोचता है बेल यहां पर कलारा को एंटन और ड्रग डिलर्स के बारे में भी बताता है कि वो किस तरह मौस के जान के पीछे पढ़े हुए है पर कलारा को मौस कहां पर है इसका कोई भी कलू नहीं होता है बेल उसको अपना नंबर देता है और कहता है कि मॉस और तुम काफी खतरे में हो तुम्हें जैसे ही मॉस का पता लगे मुझे बता देना मैं तुम दोनों को कुछ नहीं होने दूँगा ये मेरा प्रॉमिस है एंटॉन को कारसन के बारे में मालूम चल जाता है और वो कारसन की होटल रूम में जाकर उसको जान से मार देता है कारसन को मारते ही वहां उसके टेलीफोन में मॉस की कॉल आती है Anton Mohs का वो फोन उठाता है और उसे बता देता है कि उसने कारसन को जान से मार दिया Anton उसे पैसे देने के लिए कहता है पर Maas मना कर देता है Anton उसके कहता है कि अगर तुम मुझे पैसे नहीं दोगे तो मैं तुम्हारी पत्नी को जान से मार दूँगा और इस बात पर भी मॉस पैसे देने को तयार नहीं होता है और यहां एंटॉन अब क्लारा को मारने का मूड बना लेता है एंटॉन की कॉल से मॉस की फट गई होती है और इसके अगले ही दिन वो क्लारा को फोन लगा कर अपने होटल के एडरेस देता है और मिलने के लिए बुलाता है मॉस भी इस टाइम टक चिल होता है क्योंकि उसने वो ट्रैकिंग डिवाइस हटा दी होती है और अब उसे कोई भी फॉलो नहीं कर सकता है पर दो मिलियन डॉलर्स के लिए कोई कुछ भी कर सकता है क्लारा को यहां कुछ गलबड़ी लगती है और वो बेल को फोन लगा कर मॉस की लोकेशन बता देती है बेल उसे एंशोर करता है कि वो मॉस को कुछ नहीं होने देगा क्लारा इसके बाद अपनी मा को साथ लेकर मॉस से मिलने निकल जाती है पर इनकी गारी के पीछे तीन गैंक्स्टर्स भी इनका पीछा कर रहे होते है क्लारा जब टिकेट्स लेने के लिए अपनी मा से कुछ देर के लिए अलग होती है तब इन में से एक गैंक्स्टर आकर क्लारा की मॉम की समान खिसकाने में मदद करने लगता है और बातों बातों में क्लारा की मॉम उसे उस होटल का नाम बता देती है जहां वो क्लारा के साथ जा रही है बेल अब जब उस होटल के लोकेशन में पहुंचता है तो वहां उसे गाले से कुछ गैंक्स्टर्स गोलियां चला कर भागते हुए दिखाई देते है और जब बेल अंदर जाकर देखता है तो उसे मॉस मरा हुआ मिलता है और इसके थोड़ी देर बादी यहाँ पर क्लारा भी अपनी मॉम के साथ पहुँच जाती है और बेल उसके सामने काफी शर्मिंदा होता है क्योंकि वो मॉस को नहीं बचा पाया है मॉस की मौत के बाद इस पूरे होटल को सील कर दिया जाता है पर बेल रात में दुबारा यहाँ कुछ सबूत एकटा करने के लिए आता है बेल यहाँ पर नोटिस करता है कि कमरे का लॉक उसी तरह से तोड़ा गया है जैसे उसको बाकी लोकेशन्स में तोटा हुआ मिला है और उसे लगता है कि एंटॉन कमरे के अंदर ही है बेल अपनी गन निकाल कर कमरे के अंदर जाता है और एंटॉन को ढोड़ने लगता है पर एंटॉन नहीं मिलता है दरसल बेल को यहां आने में देर हो गई है एंटोन उसके आने से पहले ही यहां पर आया था और ब्रीफ केस लेकर यहां से चला गया है यहां बेल अपने आप से काफी निराश होता है क्योंकि वो आजकल के इन क्रिमिनल्स को नहीं समझ पा रहा है और उसे लगता है कि वो इन शातर अपराधियों की तरह तेज नहीं है इसके अगले दिन बेल अपने अंकल एलिस से मिलने जाता है जो खुद भी उसकी तरह पुलिस में थे और फिलहाल रिटायर्ड है बेल उनसे आजकल बढ़ते क्राइम्स पर बात करता है और कहता है कि दुनिया काफी बदल चुकी है लोग अब पहले जैसे नहीं रहे है वो कहता है कि जब मैं छोटा था तब ना ही इतना ड्रक्स का कारोबार था और ना ही इतना खून खराबा था पर आज जमाना काफी बदल चुका है और इसलिए अब मैं retirement ले रहा हूँ उसके अंकल उसे समझाते हैं कि जैसा तुम सोच रहे हो ऐसा कुछ नहीं है यह तुम्हारी सिर्फ सोच है क्योंकि तुम एक अच्छे इंसान हो और अपने हिसाब से सोच रहे हो पर criminals हमेशा से ऐसे ही रहे हैं और तुम्हारे retirement लेने या ना लेने से उन पर कोई फरक नहीं पड़ेगा अब इसके कुछ टाइम बाद Clara की mom खत्म हो जाती है और Clara जब उनके funeral के बाद घर आती है तो वहाँ Anton को बैठा हुआ देखती है Clara समझ जाती है कि अब उसकी जान खत्रे में है Clara उससे कहती है कि उसके पास पैसे नहीं है और उसकी जान लेने से कोई भी फाइदा नहीं होगा एंटोन कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे पास पैसे नहीं है पर आज तुम्हारे साथ जो हो रहा है वो तुम्हारे पती की वज़ा से हो रहा है मैंने तुम्हारे पती को तुम्हारा नाम लेकर भी धमकाया था पर वो फिर भी नहीं माना और उसने ऐसा ना करके तुम्हारे लिए मौत का रास्ता चुना था एंटोन यहां कॉइन टॉस करता है और क्लारा से हेड्स या टेल्स पूछता है क्लारा इसका जवाब देने से मना कर देती है इसकी बाद एंटोन घर के बाहर आता है और अपने जूते चेक करता है कि कहीं उसमें खून तो नहीं लगा हुआ है यानि कि उसने क्लारा को जान से मार दिया है क्योंकि उसे उसको जान से मार नहीं था फिर चाहे वो उस कोईन टॉस का जवाब देती या ना देती एंटोन वाकिए एक क्रूवल और एक संकी किस्म का कातिल है और वो अपने तरीके और अपने उसूलों के हिसाब से ही काम करता है और बेल के अंकल ने उससे सही कहा था कि उसके रिटायमेंट लेने या ना लिंज से क्रिमिनल्स पर कोई फरक नहीं पड़ेगा और वो जैसे हैं वैसे ही रहेंगे एंटोन क्लारा को मारने के बाद अपनी गाली से यहां से जाने लगता है और अपने पीछे दो बच्चों को साइकल चलाते हुए देखता है यहां उसका ध्यान भटक जाता है जिससे उसकी कार का काफी बुरा एक्सिडेंट होता है इस एक्सिडेंट में एंटोन को काफी चोट आती है और उसके बाया हाथ इतनी बुरी तरह तोटता है कि यह एल्बो के पास तो उसकी हड़ी तक बाहर दिखने लगती है वो दोनों बच्चे एंटोन की मदद करने के लिए उसके पास आते है और एंटोन उसमें से एक बच्चे की शर्ट लेकर उसका फंदा बनाता है और उसे पैसे देता है बच्चा यहाँ पैसे लेने से मना कर देता है पर एंटोन उसे पैसे दे देता है एंटोन उसके टूटे हुए हाथ को उस शर्ट के पंदे में लटका लेता है और यहाँ से जाने लगता है और उन बच्चों से कहता है कि मेरे बारे में कोई भी कुछ पूछे प्रोमिस किया था कि वो मौस को कुछ नहीं बचा पाया और अपने दूसरे सपने को वो एक उमीद से कनेक्ट करके बताता है जो उसके पिता ने उसको दी थी पर वो ये उमीद कातिलों को पकड़ कर दूसरों को नहीं दे पाया और इसलिए उसने अपने टाइम से पहले ही रिटार्मेंट ले लिया है इस फिल्म का नाम No Country for Old Men इसलिए पढ़ा है क्योंकि Old Age में लोगों को किसी भी चीज़ का कोई Obsession नहीं रहता है और Young Age पूरे Obsession से भरी रहती है बेल को आजकल के क्रिमिनल्स को समझने में दिक्कत होती है बेल इस मूवी में लोगों के दूसरों के प्रती बदलते नजरियों से परिशान था और उसे हमेशा लगता था कि दुनिया टाइम के साथ क्रूल होती जा रही है और इनसान अब पहले जैसे नहीं रह गए है वीडियो पसंद आया होता आप वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए फिर मिलता हूँ आपसे एक जबदस्त कहाने के दाथ तब तक के लिए अपना खयाल रखिये गुट बाई